महाराष्ट्र के पूर्व गृहमंत्री Anil Deshmukh ईडी की रिमांड पर हैं और आज उनकी रिमांड खत्म हो रही है। 100 करोड़ की वसूली के मामले में आरोपी Anil Deshmukh को मंगलवार को गिरफ्तार किया गया था। कई दिनों तक गायब रहने के बाद वो सोमवार को ईडी ऑफिस पहुंचे थे। तेरह घंटे की पूछताछ के बाद ईडी ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और कोर्ट ने उन्हें 6 नवंबर तक रिमांड पर भेज दिया। आज ईडी देशमुख को फिर PMLA की स्पेशल अदालत के सामने पेश करेगी और कस्टडी बढ़ाने की अपील करेगी। Anil Deshmukh के साथ साथ उनके बेटे ऋषिकेश देशमुख भी मुश्किल में हैं। अवैध वसूली और मनी लॉन्ड्रिंग के केस में ईडी ने ऋषिकेश देशमुख को पूछताछ के लिए समन जारी किया था और पूछताछ के लिए शुक्रवार को बुलाया था, लेकिन वो कल ईडी दफ्तर नहीं आए और ऋषिकेश ने अपने वकील इंद्रपाल सिंह के जरिए ईडी को पत्र भेजकर मोहलत मांगी।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।